Hello students, welcome back to Magnet Brains Hindi medium. मैं लाली वर्मा आप सभी विद्यार्थियों का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। स्वागत करने के साथ साथ ये आशा भी करती हूँ कि आप सभी स्वस्थ होंगे, खुश होंगे, प्रसन्नचित होकर अपने सभी कार्य कर रहे होंगे। हाँ, सभी कार्यों में सबसे महत्वपूर्ण कार्य है पढ़ाई करना, और पढ़ाई अभी बहुत ज्यादा करना है क्योंकि परीक्षाएं आ गई हैं। समझ लीजिए आपकी परीक्षा कब है? 7 फरवरी को। यस, तो आपको तो बहुत जोरों शोरों से पढ़ाई में लग जाना चाहिए और आशा करती हूँ कि आप लग गए होंगे। लेकिन बेटा इतना ध्यान रखना कि पढ़ाई करते करते अपने स्वास्थ्य को मत भूल जाना और अच्छे से खाना पीना, सोना जागना, खेलना कूदना। हाँ, खेलना कूदना भी जरूरी है। अचानक से आप पूरी तरह से यदि हम किताब में लगे रहेंगे तो दिमाग चकरा जाएगा, इसलिए सब कार्य करना, अच्छे से करना, बैलेंस्ड होकर, खुश होकर करना, तो सब कुछ अच्छा होगा। हमारी शुभकामनाएं आपके साथ है, Magnet Brains आपके साथ है जो हर विषय के वीडियोस आपके लिए प्रोवाइड कर रहा है। चलिए बेटा, तो चलते हैं इस वीडियो की तरफ। हमने अपनी पाठ्य पुस्तक दिगंत के छह पार्ट कंप्लीट, पांच पार्ट कंप्लीट कर लिए हैं और आज हम करने वाले हैं पार्ट छठवां। लिखा है शहीद भगत सिंह जी ने और इस पाठ का नाम है एक लेख और एक पत्र। अब जहां पत्र की बात आ गई, लेख की बात आ गई, तो बस संदेशे आते हैं वाला गीत हमें बिल्कुल सुनाई देने लगता है कि किस तरह से पत्र लिखते हैं, जहां पर बॉर्डर पर, सीमा पर सिपाही रहते हैं या भारतीय जो क्रांतिकारी हैं, स्वतंत्रता सेनानी हैं, वो अपनी एक बात कहने के लिए या मातृभूमि की रक्षा के लिए अपने खून के अंतिम कतरे तक को समर्पित कर देते हैं, वो भी खुशी-खुशी। ऐसा ही किया था शहीद भगत सिंह जी ने, जिन्होंने अपने हंसते हंसते फांसी पर झूल गए थे मां भारती के लिए। अब इस चैप्टर में क्या बताया है, लिखा है भगत सिंह जी ने ही। तो चलते हैं, हम सबसे पहले जानते हैं लेखक परिचय, अर्थात भगत सिंह जी का जन्म कब हुआ, कहाँ हुआ, ठीक है, माता पिता कौन थे। चलिए, जन्म हुआ आपका 27 सितंबर 1907। याद रखिएगा 1907 एक और जन्म दिवस है किसी का, दो लोगों का, एक का तो याद है महादेवी वर्मा जी का 1907 से 1987, और एक किसका है बताइएगा मुझे कमेंट करके। जन्म स्थान है जरमवाला तहसील पंजाब। माता पिता विद्यापति माता जी, सरदार किशन सिंह सिंधु जी पिताजी। भाई बहन रणवीर, कुलतार, राजेंद्र, कुलबीर, जगत, प्रकाश कौर, अमर कौर और शकुंतला कौर। निधन 23 मार्च सन 1931 लाहौर। ठीक है, 23 मार्च को आपको पता हो तो शहीद भगत सिंह दिवस मनाया जाता है, जिसमें उन्हें श्रद्धांजलि अर्पित की जाती है। तो जैसा कि हमें भगत सिंह का नाम या स्वतंत्रता सेनानियों का नाम आते ही एक, एक अलग सा जुनून आ जाता है देश के प्रति। अपनी आज़ादी को हम हरगिज भुला सकते नहीं, अपनी आज़ादी को हम हरगिज मिटा सकते नहीं, सर कटा सकते हैं लेकिन सर झुका सकते नहीं। ऐसे ही थे हमारे वीर स्वतंत्रता सेनानी जिन्होंने हंसते हंसते अपने प्राणों की आहुति दे दी। सच में क्या मतलब जो शहीद हुए हैं उनकी जरा याद करो कुर्बानी, थी खून से लथपथ काया, फिर भी बंदूक उठा के दस दस को एक ने मारा, फिर गिर गए होश गवा के। मतलब उन क्रांतिकारियों की, उन स्वतंत्रता सेनानियों की, या फिर उन से सेना में भर्ती उन फौजियों की, उनके लिए तो हम शत शत नमन हैं। उनके लिए हम क्या कर सकते हैं? हम तो कुछ भी नहीं कर सकते हैं, क्योंकि हम चैन से सो सकें तभी तो वो दिन रात पहरा देते हैं, चाहे कड़कड़ाती हुई धूप हो या दांत किटकिटाती सर्दी, हर स्थिति में वो वहाँ खड़े रहते हैं एकदम पहरेदार बनकर। सच में हम उनका और उनके परिवार वालों के प्रति पूरी तरह से कृतज्ञ हैं और हम सभी को ये आश्वासन देना चाहिए कि उनके प्रति और उनके परिवार के प्रति हमेशा सम्मानपूर्वक भाव अपने मन में रखें। अब हम चलते हैं इस एक लेख और एक पत्र में भगत सिंह जी ने क्या बताया है। तो यहाँ उन्होंने अपने मन के या अपने दिल के या अपने जिगर के जुनून को एक्सप्लेन किया है या वर्णित किया है कि एक देश, भारत देश में जब हम जन्मे हैं तो हमारा कुछ भी हो जाए, हम इसकी रक्षा और सुरक्षा के लिए अपना सर्वस्व बलिदान कर देंगे। आपने वो पंक्ति सुनी होगी, तेरा तुझको अर्पण क्या लागे मोरा या मेरा। तो वही है कि हम देश को क्या देंगे, ये शरीर क्या हमने बनाया है? नहीं बनाया है। इस भूमि ने अपनी गोद में हमें जगह दी है, हमारा पालन पोषण किया है। यदि इसी की रक्षा और सुरक्षा के लिए हम कुर्बान हो जाएं तो इससे बड़ी बात और क्या होगी। साथ ही साथ उन्होंने ये भी बताया कि मृत्यु होना वो तो होनी ही है, जन्म हुआ है तो मृत्यु अटल है, मृत्यु तो टल नहीं सकती है किसी की भी। कोई भी जीव जंतु जिसका जन्म हुआ है उसकी मृत्यु निश्चित है। अब जब मृत्यु ही निश्चित है तो क्यों ना मृत्यु को सुमृत्यु में परिवर्तित कर लिया जाए। मृत्यु को सुमृत्यु, क्या सुमृत्यु भी होती है? हाँ, आपने क्या कभी सुमृत्यु सुना है? मृत्यु तो सुना है, लेकिन क्या सुमृत्यु सुना है? सुमृत्यु किसकी ओर संकेत कर रही है बेटा, बताइए। सुमृत्यु मतलब एक बहुत अच्छी मृत्यु। बहुत अच्छी मृत्यु भी होती है। हाँ, बहुत अच्छी मृत्यु भी होती है, जो मृत्यु किसी के काम आ जाए, किसी क्या, जो देश के काम आ जाए, जो देश में लड़ते लड़ते यदि शहीद हो जाएं तो उनकी मृत्यु को सुमृत्यु भी कहा गया है। ठीक है, तो इस पाठ में हम उनके देश के प्रति भावनाओं को जानेंगे। साथ ही उन्होंने क्या क्या कार्य, जब वो विद्यार्थी जीवन में थे ना, तभी उनके मन में देश के प्रति एक ज्वाला धधकती थी, देश की रक्षा करने के लिए, कि मतलब ये जो अंग्रेज हैं इनको तो यहाँ से खदेड़ कर भगाना ही होगा। और साथ ही साथ उन्होंने ये भी बताया है कि पाठ या जो पाठ्यक्रम है, जब विद्यालय में जो शिक्षा प्रदान की जाती है उसमें हर एक विद्यार्थी को देशभक्ति के प्रति इस सेवा के प्रति उनके बारे में अखंड ऐसे विचारों को उत्पन्न करना चाहिए जिनके चलते उनके मन में देशभक्ति की ज्वाला जगती रहे। जैसे आप आने वाले भविष्य के कर्णधार हो, आगे आने वाला भविष्य आपके ही मजबूत कंधों पर निर्भर होने वाला है, तो आपके मन में वो जज्बा होना चाहिए, वो ज्वाला होनी चाहिए कि दुश्मनों का सीना कांपने लगे, दुश्मन थर्राने लगे आपके नाम से। ये नहीं कि ठीक है जो हो रहा है होने दो, मुझे क्या, नो, यहाँ मैं नहीं होता है, यहाँ हम होता है। जब देशभक्ति की भावना अपने मन में होती है तो वो हम में परिवर्तित हो जाती है, मैं कुछ नहीं होता है। ठीक है, देखो भगत सिंह पंजाब के एक संपन्न किसान परिवार से थे, लेकिन संपन्नता के मद में खोने की बजाय उन्होंने अपनी पिछली पीढ़ियों से देश प्रेम की भावना को आत्मसात किया। आप संपन्न परिवार से थे, अधिकतर क्या देखा जाता है कि जो भी जो भी बच्चे यदि बड़े और संपन्न व्यक्ति, मतलब संपन्न माता पिता के घर में जन्म ले लेते हैं तो उनका तो रवैया ही चेंज हो जाता है। अर्थात वो तो सोचते हैं अब हमें करना ही क्या है, हमारे पापा के पास तो इतना सारा पैसा है कि हम बस उससे आराम से ऐशो आराम से जी सकते हैं, हमें क्या करना है, बस पढ़ लेते हैं, ठीक है, बाकी तो हमारे पास, मतलब माता पिता के या पिताजी के पैसे के नाम से उनमें घमंड इस तरह से चकनाचूर हो जाते हैं वो कि अपनी बुद्धि का भी इस्तेमाल नहीं करते हैं। लेकिन बालक भगत सिंह ने ऐसा नहीं किया। अपने पूर्वजों से सुनी है बातें वीर गाथाओं की। प्रथम स्वतंत्रता संग्राम जब अठारह सौ सत्तावन को हुआ था, झांसी की रानी लक्ष्मीबाई या फिर हम बात करें मंगल पांडे की, तो ऐसे इतिहास को उन्होंने जाना और उसको पढ़ा और साथ ही साथ सुनते गए। तो सुनकर उनके मन में देश के प्रति रक्षा की भावना जागी और मातृभूमि के प्रति प्रेम की भावना जागी। तो उन्होंने किसी प्रकार से उस संपन्नता का लाभ नहीं उठाया, बल्कि देश प्रेम की भावना को आत्मसात किया। ठीक है, मतलब देश प्रेम की भावना को अपनाया। देश की गुलामी उनके लिए ज्यादा बेचैन करने वाली स्थिति थी। देश में जब देश गुलाम था और उस समय किस तरह से भारतीयों को पीड़ा पहुंचाई जाती थी, जब उन्हें नींद आती थी तो उन्हें कोड़े दे देकर मारा जाता था, उनकी चमड़ी तक निकल जाती थी। जब उन्हें कुछ भूख लगती थी तो उन्हें कुछ खाने को नहीं दिया जाता था, प्यास लगती थी तो पानी उनके सामने उड़ेला जाता था, लेकिन एक बूंद तक उनको नहीं दी जाती थी, तरसते थे। तो ये जो रहा गुलामी उनके लिए ज्यादा बेचैन करने वाली स्थिति थी, बजाय व्यक्तिगत जीवन में नौकरी या आरामशुदा दिनचर्या के। अब वे चाहते तो बहुत से लोगों ने अंग्रेजों की नौकरी भी की है, बहुत से लोगों ने बहुत अच्छे से ऐश से जीवन भी बिताया है, लेकिन उन्होंने अंग्रेजों की, क्योंकि सरकार तो उस समय वही थी ना, हम बात करें 1907 से 1931 की बात करें तो तब तो अंग्रेजों का ही शासन था। वे चाहते तो पढ़े लिखे थे, संपन्न परिवार से थे, अच्छी खासी नौकरी मिल सकती थी, सुकून भरा जीवन जी सकते थे, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया।
उन्होंने क्रांतिकारी गतिविधियों में हिस्सा लिया, लोगों को जागरूक करने के लिए वैचारिक लेख लिखे। कि कहते हैं ना, जो कविता होती है, जो लेख होते हैं, वो हर एक के मन में ऐसी चिंगारी उत्पन्न कर देते हैं जिससे लोगों के मन में देशभक्ति की भावना जागृत हो जाती है। तीक्ष्ण बुद्धि के थे, हाँ, बहुत ही अच्छी बुद्धि के थे, बुद्धि में उनको कुशलता थी। तो यहाँ पर संगठन बनाए और एक सक्रिय कार्यकर्ता की तरह जेल भी गए। सक्रिय कार्यकर्ता की तरह कई बार जेल गए और हंसते हंसते फांसी पर झूल गए। उनकी यह कुर्बानी भारतीय मानस को झकझोरने वाली रही है और यह देश आगे चलकर आज़ाद हो सका। ऐसे ही वीर सपूतों ने जब कुर्बानी दी, अपने मन में देश की या मातृभूमि के प्रति रक्षा की भावना को जागृत किया, अपने आप को समर्पित कर दिया, डर जैसी भावना को अपने मन से उखाड़ कर फेंक दिया। क्या करेंगे अंग्रेज? मारोगे? मारो। कोड़े बरसाओगे? कोड़े बरसाओ, लेकिन हम तुम्हारे सामने घुटने नहीं टेकेंगे। इस जज्बे के साथ उन्होंने अपना जीवन व्यतीत किया। भगत सिंह का समय आजादी के संघर्ष का समय था। इस संघर्ष में नौजवानों की भूमिका महत्वपूर्ण थी। युवा शक्ति, युवा सबसे अधिक एनर्जेटिक होते हैं, ऊर्जावान होते हैं, सबसे ज्यादा शक्तिशाली होते हैं। उनमें सब कुछ, मतलब सबके समक्ष या सबका सामना करने की असीम ताकत रहती है। यहाँ संकलित उनके लेख से यह स्पष्ट होता है कि देश की आज़ादी के लिए ऐसे देश सेवकों की जरूरत है जो तन मन धन अर्पित कर दें, समर्पित कर दें और पागलों की तरह सारी उम्र देश के लिए न्यौछावर कर दें। अब आपने एक शब्द सुना होगा, सनक। सुना है? क्या है ये सनक शब्द? सनक शब्द अच्छा है या बुरा है? बताओ, जल्दी जल्दी सोचो एक सेकंड में और बताओ मुझे कि सनक शब्द अच्छा है या बुरा। तो यहाँ पर हम्म बहुत से लोगों को लगता है अरे ये तो सनकी है, तो सनक शब्द को नकारात्मकता के बेस में लिया जाता है, लेकिन सनक भी सकारात्मक होती है, ठीक है। सनक का भी सकारात्मक रूप होता है बेटा। कैसा? देखो यहाँ पर लिखा है ऐसे देश सेवकों की जरूरत है जो तन मन धन अर्पित कर दें और पागलों की तरह सारी उम्र देश के लिए न्यौछावर कर दें। यही तो सनक है जो पागलों की तरह किसी कार्य को पूर्ण करने की मन में जिद या जुनून ठान ले कि मुझे अपनी मातृभूमि को आजाद करा के ही रहना है। वो ये नहीं सोचते कि यदि मैं मर गया तो मेरा क्या होगा, मैं मर जाऊंगा मेरे अकेले से क्या होगा। वो एक खुद से प्रॉमिस करते हैं, ठीक है। ये त्यागमय कार्य घर परिवार में उलझे पारिवारिक लोगों से संभव नहीं है।
जो आम जीवन जीते हैं कि परिवार का पालन पोषण करना है, ऑफिस चलेगा, जैसे अभी हमने पिछला पार्ट पढ़ा था ना, जिसमें मालती की बात बताई थी लेखक सच्चिदानंद वात्स्यायन अज्ञेय जी ने, तो किस तरह से मालती के जो पति का जीवन था वो अस्पताल जाना, वहां से लौट कर आना, ये करना वो करना, मतलब कुछ लोग जो सामान्य लोग रहते हैं वो बस क्या करते हैं, वो इसी तरह से जीवन व्यतीत करते हैं, पारिवारिक उलझनों में उलझ कर वो कुछ भी देश के लिए नहीं कर पाते हैं। तो यहाँ पर ये त्यागमय कार्य घर परिवार में उलझे पारिवारिक लोगों के संभव ही नहीं है। विद्यार्थी चूंकि पारिवारिक जंजालों से मुक्त होते हैं, अभी आप विद्यार्थी हो, अभी आप परिवार में नहीं फंसे हो, परिवार के जंजालों से अभी आप मुक्त हो, अतः उनकी राजनीतिक सक्रियता उस समय देश के लिए आवश्यक थी। भगत सिंह इसलिए उन्हें किताबी दुनिया से निकलकर राजनीति में भाग लेने को प्रेरित करते हैं। उन्होंने कहा कि इन्हें किताबी दुनिया से भी बाहर निकालना होगा और इनके मन में भी राजनीति के बीज बोने होंगे। राजनीति के बीज मतलब कैसे? ये नहीं कि बस हमने हाथ जोड़ जोड़ कर पब्लिक को मना लिया, वोट ले ली और राजगद्दी प्राप्त कर ली। नो, ये वाली राजनीति नहीं। उन्होंने कि जो अंग्रेज जो कि कई वर्षों से, सदियों से हमारे देश में राज कर रहे हैं, उनको किस तरह से खदेड़ा जाए, कैसा, कैसी नीति अपनाई जाए जिससे हम राज कर सकें, भारत में भारत का ही राज हो सके, भारत स्वतंत्र हो सके। ठीक है, तो उन्होंने युवाओं के लिए या देश के जो आप जैसे बच्चे हैं उनके लिए ये सोचा कि राजनीति जरूर इनके लिए प्रेरित होने वाली बात है, तो बच्चों के मन में इस राजनीति का भाव जागृत होना चाहिए। वे अपने क्रांतिकारी साथी सुखदेव को लिखे पत्र में बताते हैं कि विपत्तियां तो व्यक्ति को पूर्ण बनाती हैं। सुखदेव को उन्होंने पत्र लिखा था जिसमें यह कहा था कि विपत्तियों से घबराओ नहीं, मुश्किलें या बाधाओं से डरो नहीं, ये मत सोचो अब क्या करेंगे, क्योंकि मुश्किलें या बाधाएं, जो विपत्तियां होती है वही तो हमें पूर्ण बनाती हैं। पूर्ण बनाती हैं मतलब जब तक हमने परेशानियों का सामना ही नहीं किया, हमें क्या पता चलेगा कि जीवन में और क्या घटित हो सकता है। और जब हम परेशानियों का सामना करके आगे बढ़ जाते हैं तो हम एक और नई सीढ़ी पर कदम रखते हैं, सफलता की सीढ़ी पर, क्योंकि हमें एक और नया अनुभव हो जाता है कि यदि ऐसा होगा तब कैसा किया जा सकता है, किस तरह का कदम आगे बढ़ाया जा सकता है। उनसे बचने के लिए आत्महत्या का रास्ता कायरता है। बहुत से लोग या बहुत से बच्चे आत्महत्या को गले लगा देते हैं। यहां पर एकदम उन्होंने बताया है कि आत्महत्या, खुद का खून करना, ये तो कायरता है, एकदम कायर लोग या बुजदिली है। यदि मरना ही है तो देश की रक्षा करके मरो ना, तो वो मृत्यु भी सुमृत्यु में परिवर्तित हो जाए। यदि आपको अपने शरीर से या अपनों से प्रेम नहीं है तो अपने शरीर को कुर्बान कर दो देश के लिए, हाँ, तब ज्यादा बेटर है। तो यही उन्होंने कहा है कि इस तरह के विचार नहीं करने चाहिए, अपने आप को कभी हानि नहीं पहुंचानी चाहिए। रूसी क्रांतिकारियों के बंदी जीवन में मौजूद शोषण की प्रतिक्रिया में जो क्रांति हुई उसने न केवल ज़ारशाही की सत्ता को उलट दिया, बल्कि जेल में कैदियों के लिए सम्मानपूर्वक परिवेश तैयार कराने की वैचारिक जमीन पैदा की। ये अच्छा किया। अतः भारत में क्रांति का नेतृत्व करने वालों को एक सुविचारित एवं सुउद्देश्य क्रांति की दिशा निश्चित कर लेनी चाहिए ताकि उसके दूरगामी और बहुआयामी परिणाम हो सकें। सिर्फ विरोध के लिए विरोध विचारहीन होता है और वह समस्त क्रांतिकारी प्रलयों को एक अनिश्चित मौत की तरफ ढकेल देता है। मतलब सिर्फ विरोध के लिए विरोध, कि विरोध करना है, तुम्हारा विरोध हो रहा है ना हमारे प्रति, तो हमें भी तुम्हारा विरोध करना है। मतलब विरोध के लिए सिर्फ विरोध, इससे भला क्या हो पाया है। मतलब युद्ध या जो लड़ाई है, आपसी युद्ध, चाहे वो महाभारत के युद्ध को ले लीजिए, यदि आ, जो दुर्योधन था वो पांच गांव पांडवों को दे देता तो महाभारत का युद्ध रुक जाता ना। जो नरसंहार हुआ, भीषण नरसंहार, वो तो नहीं होता, खून की नदियां तो नहीं बहती। तो यहाँ पर ये बताया उन्होंने कि सिर्फ विरोध के लिए विरोध करना तो एकदम विचारहीन बात है, ये कोई सही बात नहीं है। वे बताते हैं कि क्रांति व्यक्तिगत सुख दुख के लिए ना तो शुरू की जा सकती और ना ही समाप्त, इसके आरंभ से अंत तक सामूहिक हित होता है। जो भी क्रांतिकारी की भावना या जो भी क्रांति की भावना मन में जगाता है तो वो किसी खुद के लिए नहीं जगाता, या ये व्यक्तिगत भावना नहीं है कि मैं क्रांतिकारी बन रहा हूं क्योंकि मुझे आजाद होना है, तो मैं यहाँ कुछ नहीं होता। यहाँ सामाजिक हित और सामाजिक कल्याण की भावना छिपी होती है, तो उसी में समाप्त होता है, वहीं से शुरू होती है और वहीं से समाप्त, क्योंकि इसके आरंभ और अंत तक सामूहिक हित ही होता है। क्रांतिकारियों ने जिस तरह से अपना जीवन व्यतीत किया उसमें भगत सिंह का नाम बड़े ही सम्मान के साथ लिया जाता है। आपने बेटा ये भी सुना होगा ना कि दो दल थे, नरम दल और गरम दल। नरम दल में गांधी जी थे, सरदार वल्लभ भाई पटेल थे, है ना, और नेहरू जी थे। और साथ ही साथ यदि गरम दल की बात करें तो लाल बाल पाल। लाल बाल पाल में कौन है? लाल बहादुर शास्त्री, पाल बिपिन चंद्र पाल, बाल गंगाधर तिलक। तिलक जी का एक नारा था, याद है आपको? क्या नारा था? कि freedom is my birth right and I shall have it, मतलब स्वतंत्रता मेरा जन्म सिद्ध अधिकार है और मैं इसे पाकर रहूंगा। उसी तरह से सुभाष चंद्र जी ने भी एक नारा दिया था, बताइए क्या था? तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा। और उन्होंने यही कहा था कि वह खून कहो किस मतलब का जिसमें स्वदेश का प्रेम नहीं, वह खून कहो किस मतलब का आ सके देश के काम नहीं।
वह खून कहो किस मतलब का जिसमें जीवन न रवानी है, वो परवश होकर बहता है, वह खून नहीं वह पानी है। जिस खून की कीमत को या जिस शरीर को आप सुरक्षित रखते हो, बचा बचा कर रखते हो, डर डर के रह सकते हो, झुक झुक के रह रहे हो, तो वो क्या मतलब? गुलामी भरा जीवन भी कोई जीवन होता है? अरे जीवन जीना है तो जिंदा दिली के साथ जियो, माँ भारती के लिए जियो, सबके हित के लिए जियो या सबके कल्याण के लिए जियो। यहाँ पर भगत सिंह के इस लेख और पत्र से बिल्कुल स्पष्ट हुआ है कि किस तरह से उन्होंने अपने आप की परवाह ना करते हुए अपने परिवार, अपने मतलब संपूर्ण देश को अपना एक परिवार माना है। हर एक नागरिक को उन्होंने अपना ही भाई बंधु माना है। तभी जब किसी के मन में इस प्रकार की भावना विद्यमान होगी ना, तभी वो परहित के लिए काम कर पाता है, अन्यथा सब लोग मैं, मेरा, मैं, बस इसी में सीमित रह जाते हैं और चले जाते हैं। मृत्यु सबकी होनी है, जन्म हुआ है मृत्यु होगी, लेकिन सुमृत्यु, एक मृत्यु को अच्छी मृत्यु में परिवर्तित करना ही क्या देश सेवा कहलाती है या पर सेवा कहलाती है या इसको हम कहते हैं परोपकार कहलाती है। ठीक है, वे रूसी साहित्य को भी अनुकरणीय मानते हुए बताते हैं कि रूसी साहित्य में जीवन की वास्तविकताओं का चित्रण मिलता है। अब रूसी साहित्य में उन्होंने कहा है कि जीवन की वास्तविकताओं का चित्रण मिलता है, उनकी यथार्थपरक कहानियां। यथार्थपरक मतलब बेटा, यथार्थ का अर्थ होता है वास्तविकता, तो जो सच्चाई से निर्मित हो, जो बिल्कुल जिनमें रियलिटी हो, यथार्थपरक कहानियों में जीवन के कष्टमय और दुखमय दृष्टि पाठक के हृदय में एक आत्मबल पैदा करते हैं। जिन्होंने धूप ही ना सही हो उसे क्या पता कि सूरज का ताप क्या होता है, जिसके पैरों में कभी कांटे ही ना चुपे हो उसे क्या पता कि पैर में पड़ने वाली विवाई या कांटे का दर्द क्या होता है। ठीक है, तो ये तो सिर्फ मजदूर या वो वर्ग के लोग जानते हैं जिन्होंने अपने जीवन को कष्ट में झेला है और साथ ही साथ जीवन का भरपूर आनंद लिया है। सिर्फ आपको फूलों में सुल, सुलाना या फूलों की सेज पर रखना और ऐसे ही आए और ऐसे ही चले गए तो वो जीवन ही क्या जिसमें धूप, छांव, गर्म, ठंडा या क्रोध या प्रेम, इन सब का जहां आभास नहीं हुआ तो वह जीवन ही क्या है। ठीक है, उन कहानियों के महान, उन्मादी और असाधारण जुझारू चरित्र पाठक के व्यक्तित्व को ऊंचा उठाते हैं। विपत्तियां सहन करने वाले सहृदय पात्रों की उपस्थिति ही रूसी साहित्य को तत्कालीन भारतीय साहित्य में मौजूद अनावश्यक रहस्यमयता और वैवीयता के समानांतर कहीं ऊंचा स्थापित करती है। एक संघर्षशील राष्ट्र के लिए ऐसी ही क्रांतिकारी साहित्य वरेण्य हो सकता है जिसका हम वर्णन कर सकते हैं। तो इस पत्र में विभिन्न व्यवहारिक उदाहरणों, भावपूर्ण संस्मरणों और राजनीतिक प्रतिदर्शों के माध्यम से वे सुखदेव को पुनः संकल्पित होने का आह्वान करते हैं कि एक संकल्प लो, एक एक अपने आप से प्रॉमिस करो, एक प्रण लो माँ भारती की रक्षा के लिए, एक खुद को न्यौछावर करने के लिए एक एक संकल्प लो, ठीक है। भगत सिंह भविष्यदर्शी, भविष्यदर्शी मतलब उन्हें दिखाई दे रहा है कि यदि हम सबने बहुत अच्छे तरीके से अपने मन पर काबू कर लिया और इन अंग्रेजों का विरोध किया तो एक दिन वो जरूर आएगा जब हमारी माँ भारती गुलामी की जंजीरों से मुक्त हो जाएंगी। और देखो 23 मार्च 1931 को भगत सिंह जी फांसी पर झूले और 1947 में आखिर हमारा देश आज़ाद हो ही गया ना। लेकिन यदि वो सोचते कि मुझसे होगा या नहीं, मैं कर पाऊंगा नहीं, मुझे क्या करना है, मैं तो स्वतंत्र भारत में जी ही नहीं पाऊंगा, तो क्या कभी स्वतंत्र हो पाता भारत? नहीं हो पाता बेटा। स्वतंत्रता या भारतीयता या समृद्धि या सुख समृद्धि या विकास की बात जहां आती है ना, वहां मैं काम नहीं करता है, हम की भावना काम करती है। भगत सिंह एक भविष्यदर्शी राजनीतिक चिंतक और एक कुशल रणनीतिकार थे। यह प्रस्तुत पाठ में उनके विचारों से स्पष्ट रूप से समझ में आ जाता है कि वे कुशल राजनीतिक थे, भविष्यदर्शी थे और रणनीतिकार थे। एक प्लानिंग के साथ एक बहुत सुंदर सी रणनीति तैयार करते थे कि क्या करना है, कैसा कदम उठाना है। ये नहीं कि कुछ भी हो जाए मैं तो अंग्रेजों से हार के रहूं, सॉरी मैं तो अंग्रेजों को हरा कर रहूंगा और चले गए सामने तो वो तो धड़ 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 करके कितनों को मार देंगे। नहीं, चालाकी से, बुद्धिमत्ता से, एकदम रणनीति तैयार करके किस तरह से उन्होंने अंग्रेजों के नाकों चने चबाए थे, ये हम सब ने देखा है, किताबों में सुना है, फिल्मों में देखा है, ठीक है। तो ये साफ साफ स्पष्ट हुआ है। अब हम चलते हैं इसी पाठ के प्रश्नोत्तरों की तरफ, जिसमें हम जानेंगे कि कौन कौन से चैप्टर, मतलब कौन कौन से प्रश्न हैं जो इस पाठ में मुख्य रूप से जो आपकी पाठ्य पुस्तक में दिए हैं उनसे संबंधित। और साथ ही साथ मैं एक और बात कहना चाहती हूँ बेटा, प्रश्नों के अर्थ को जरूर समझना, ठीक है। विद्यार्थी को राजनीति में भाग क्यों लेना चाहिए? राजनीति में भाग क्यों लेना चाहिए? क्योंकि भगत सिंह ने कहा था कि विद्यार्थी को राजनीति में भाग लेना चाहिए। हम्म? विद्यार्थी का मुख्य काम पढ़ाई करना होता है, उन्हें पढ़ाए जाने वाले विषयों को लगन एवं तन्मयता के साथ अध्ययन करना चाहिए। बिल्कुल सब लोगों का, जैसा आम लोगों का मानना है कि भाई विद्यार्थी का काम है पढ़ाई करना और जो भी उसके विषय में बस उनको पढ़कर उसने अपना जीवन व्यतीत करना चाहिए। लेकिन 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 यहाँ उनकी प्राथमिकता होती है अच्छे अंक और अच्छी श्रेणी। विद्यार्थी द्वारा विषय के गहन अध्ययन एवं उनकी बुद्धि की प्रखरता पर पूर्णतः निर्भर रहते हैं। अतः विद्यार्थी का मुख्य कार्य पढ़ाई करना है तथा अपना ध्यान पूरे मनोयोग से उस ओर लगाना है। किंतु किंतु आ गया ना किंतु, ये जो भावना दिया, ये जो भाव दिए गए हैं यहां से यहां तक के, उसमें यही बताया है कि आम तौर पर लोगों की क्या राय होती है, क्या विचार होते हैं कि विद्यार्थियों को क्या करना चाहिए, क्या करना चाहिए। जो भी उनके विषय में या जो भी उनके कक्षा में जो विषय शामिल है उनको अच्छे से पढ़कर अच्छे अंक प्राप्त करना चाहिए। लिखा है ना, अच्छे अंक अच्छी श्रेणी। विद्यार्थी द्वारा विषय के गहन अध्ययन और बुद्धि की प्रखरता पर पूर्ण निर्भर होते हैं। अतः विद्यार्थी का कार्य पढ़ाई करना ही होता है।
तथा अपना ध्यान पूरे मनोयोग से उस ओर लगाना चाहिए। पूरा मन, पूरा ध्यान पढ़ाई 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 में ही लगाना चाहिए। ये हम सब की विचारधारा होती है। अब विद्यार्थी हो ना, सिर्फ पढ़ाई करो। अब पढ़ाई तो वो कर लेंगे, लेकिन पाठ्यक्रम तो देखो, पाठ्यक्रम में क्या शामिल है? क्या पाठ्यक्रम में अपने प्रति, अपने परिवार के प्रति, अपने समाज के प्रति, अपने देश के प्रति कुछ इस ऐसे विचार शामिल हुए जिससे चलकर वो आत्मनिर्भर बन सकेगा, जिसके बलबूते पर वो स्वाभिमानी बन सकेगा, जिसके बलबूते पर वो अपने परिवार का भरण पोषण कर सकेगा, जिसके बलबूते पर वो अपने देश के लिए बहुत ही सभ्य और सम्मानीय नागरिक बन सकेगा? क्या ऐसा पाठ्यक्रम निर्धारित किया है? यदि यही प्रश्न सामने किया जाए तो सब क्वेश्चन मार्क में डूब जाएंगे। फिर क्यों बच्चे, तुम लोगों का काम है सिर्फ पढ़ाई करना। अब पढ़ाई क्या करना है भाई, कैसी पढ़ाई करना है? तो यहां पर भगत सिंह ने यह कहा था कि विद्यार्थी को राजनीति में भाग क्यों लेना चाहिए। अक्सर कहते हैं नहीं भाई, राजनीति से तो बच्चों को दूर ही रखो। यदि राजनीति से बच्चों को दूर रखा जाता है तो जितने भी चैप्टर्स हैं महात्मा गांधी जी से रिलेटेड, नेहरू जी से रिलेटेड, कितने सारे चैप्टर्स हैं, वो भी तो राजनेता ही थे। हम्म, थे कि नहीं राजनेता? नेहरू जी तो प्रथम प्रधानमंत्री रहे ना, फिर भी उनके बारे में बाल दिवस मनाया जाता है, ये किया जाता है, बहुत सारे, नॉट ओनली कि हम उन्हीं की बात कर रहे हैं, तो वो भी तो इनडायरेक्टली राजनीति ही के बारे में हम बता रहे हैं ना। तो क्यों ना हम उनको प्रत्यक्ष रूप से बता दिया जाए, या क्यों ना राजनीति शास्त्र या पॉलिटिकल साइंस जो है उसमें बेहतरीन तरीके से उनको ऐसी नीतियां सिखाई जाए जिससे वो बेहतरीन तरीके से राज कर सकें। राजनीति कोई बुरी चीज नहीं है, पॉलिटिक्स कोई बुरी चीज नहीं है, इसमें आने वाले लोगों की विचारधारा ने उसे बुरा कर दिया है। इसलिए अरे भैया राजनीति दूर रहो, अरे राजनीति, राजनीति और पुलिस का जो काम है वो तो बिल्कुल खराब है। क्यों? पुलिस सुरक्षा के लिए, राजनीति सबके लिए न्याय की व्यवस्था है, तो फिर यहाँ ऐसा क्यों कर दिया है? तो भगत सिंह ने भी यही कहा था कि विद्यार्थियों को राजनीति में भाग लेना चाहिए, उन्हें भी राज की नीतियों के बारे में समझ होनी चाहिए। राज मतलब हमारा देश, हमारे देश में क्या चल रहा है, कैसे हमें कानून व्यवस्था का निर्माण करना चाहिए, किस तरह का जीवन यापन करना चाहिए, कैसा माहौल हो जिससे आम जनता भी कभी कष्ट ना भोगे, ये सब बातें विद्यार्थियों को जानना अनिवार्य है। क्यों? क्योंकि आगे चलकर आप ही तो देश का भविष्य अपने मजबूत कंधों पर उठाने वाले हो। अब आप यदि राज में क्या चल रहा है इससे अनभिज्ञ रहोगे और अचानक से आपको किसी कुर्सी पर बिठा दिया जाए, क्या करोगे? आप वही करोगे जो दूसरे लोग आपसे कहेंगे कि भैया ये करो, ऐसा करो, ठीक है ठीक है ठीक है, बस। फिर क्या सही व्यवस्था या सही कानून लागू हो पाएगा? नहीं। जब सही व्यवस्था ही नहीं होगी तो क्या देश के लोग या देश सही दिशा में आगे बढ़ पाएगा? No, never.
ठीक है, तो यहाँ पर किंतु देश की परिस्थितियों का ज्ञान होना तथा उनके सुधार के उपाय सोचने की योग्यता विकसित करना भी उनके लिए आवश्यक है। इसके बिना इसकी शिक्षा अधूरी रहेगी और वांछित लक्ष्य भी प्राप्त नहीं हो सकेंगे। ये भगत सिंह जी के विचार हैं कि यदि विद्यार्थियों को राजनीति से अवगत नहीं कराया गया तो अचानक से उनके सिर पर कोई ज़िम्मेदारी आएगी ही आएगी। अचानक क्या, वो तो आनी ही है। जो आज देश की बागडोर अपने कंधों पर संभाले हुए हैं वो भी तो बच्चे थे, अचानक से तो बड़े पैदा नहीं हुए ना। तो, तो कम से कम पहले से उनको तैयार कर दिया जाए, परिपक्वता उनमें लाई जाए, ताकि वो देश की जो कमान है या देश की जो बागडोर है उसको अच्छे से संभाल सके और देश को मजबूती की ओर ले जा सके। समझ में आया? तो इस प्रकार से ये बताया है। अगला प्रश्न है और है इसमें कि अभिभावक के दृष्टिकोण किस प्रकार के होते हैं, कि अभिभावक या पेरेंट्स जो रहते हैं उनके क्या विचार रहते हैं बच्चों के। नहीं भैया, हमारे बच्चे को तो राजनीति से तो दूर ही रखो। क्यों? पिताजी हो सकते हैं कि पॉलिटिशियन हो, लेकिन बच्चे को तो राजनीति से दूर रखो। क्यों कर दिया है ऐसा? क्या हो गया है? क्यों राजनीति को एक ऐसी बुरी नीति बना दी है? क्या वो बुरी नीति है? नहीं भाई, वो राजनीति है, ऐसी नीति जिस पर राज किया जा सके, ऐसी नीति जिससे हमारे राज या हमारे देश को सुरक्षित रखा जा सके। समझ में आया? तो यही है। तो यहाँ है अभिभावक दृष्टिकोण वाले लोग यह राय प्रकट करते हैं कि छात्रों को राजनीति से अलग रखा जाना चाहिए, क्योंकि उनका काम पढ़ाई करना है और अपनी योग्यता बढ़ाना है। ठीक है, अब पिता माता क्या कहते हैं? माता पिता नहीं भैया, हमारे बच्चे को तो पढ़ाई करनी है, राजनीति में बिल्कुल उसको नहीं धक्का देना है, हम इंजीनियर बनाएँगे, हम डॉक्टर्स बनाएँगे। जब देश का भविष्य या करता धरता या समाज में क्या घटित हो रहा है, कैसे समाज को चलना चाहिए, कैसे क्या करना चाहिए, वही पता नहीं होगा तो डॉक्टर क्या करेंगे, इंजीनियर्स क्या करेंगे? क्या सामाजिक व्यवस्था को डॉक्टर्स देखने जाएँगे? ठीक है, डॉक्टर्स का काम है मरीजों का इलाज करना, बहुत अच्छी बात है, सेकंड गॉड है, वेरी नाइस। इंजीनियर्स का काम है ये सब निर्माण करना, बहुत अच्छी बात है, जहाँ से जाएँगे वो रास्ते साफ, लेकिन जाएगा कौन? हाँ, किस रास्ते से कौन जाएगा? जब पूरे लोग भटक चुके होंगे, जब पूरे लोग, पूरी मानसिक उनकी प्रवृत्ति एकदम तुच्छ सी हो चुकी होगी, फिर क्या होगा? तो राजनीति में उलझना नहीं, किंतु यह विचार पूर्णतः अव्यवहारिक एवं निरर्थक है, इसका कोई उद्देश्य नहीं। छात्र एवं युवा शक्ति राष्ट्र की रीढ़ होते हैं, रीढ़ की हड्डी होते हैं, बैकबोन होते हैं। ठीक है, जिस प्रकार हमारी रीढ़ की हड्डी हमें सीधा चलाती है और हमारे शरीर को एकदम एक एक स्ट्रक्चर्ड में ढाले रहती है, उसी तरह से जो विद्यार्थी हैं, जो युवा शक्ति है, वो राष्ट्र की रीढ़ की हड्डी होते हैं। महान स्वतंत्रता सेनानी भगत सिंह विद्यार्थियों का राजनीति में योगदान अपरिहार्य मानते थे, अनिवार्य मानते थे। उनका कहना था कि विद्यार्थियों को अपनी पढ़ाई तन्मयता से करते हुए देश के हित में भाग लेना चाहिए तथा अपने जीवन का बलिदान भी करने में गर्व का अनुभव करना चाहिए।
उसी प्रकार जिस प्रकार भगत सिंह इस पुनीत कार्य में जुट गए थे। समझ में आया? वो भी जब विद्यार्थी थे ना, तभी से उनका जो मन था वो मातृभूमि की रक्षा के लिए लग चुका था। अगला प्रश्न है, भगत सिंह के अनुसार केवल कष्ट सहकर भी देश की सेवा की जा सकती है। उनके जीवन के आधार पर इसे प्रमाणित करिए कि भगत सिंह ने यह क्यों कहा कि केवल कष्ट सहकर भी देश की सेवा की जा सकती है। तो भगत सिंह के अनुसार केवल कष्ट सहकर भी देश की सेवा की जा सकती है। सुखदेव को लिखे अपने पत्र में उन्होंने इस तथ्य का वर्णन किया। तो उनसे ये स्पष्ट मान्यता है कि बिना कष्ट सहे देश के लिए कुछ कर पाना संभव नहीं है। यदि देश के लिए हम कुछ करना चाहते हैं या सबके हित में हम कुछ करना चाहते हैं तो कष्ट तो सहना पड़ेगा। समझ में आया? एक छोटा सा एग्जाम्पल मैं दे रही हूँ। बात तो है अभी देश की रक्षा के लिए बड़े बड़े कष्ट सहने पड़ेंगे बेटा। यदि बात हम सिर्फ परिवार की जिम्मेदारी की बात करें जहां सिर्फ पांच सदस्य हैं, तो यदि कोई एक व्यक्ति परिवार की जिम्मेदारी उठा रहा है, उसके बारे में सब कुछ सोच रहा है, तो वो भी कई कष्टों से होकर गुजरता है। सिर्फ एक व्यक्ति जहां सिर्फ पांच सदस्य हैं, जो पांच सदस्यों की जिम्मेदारी अपने कंधों पर लेकर आया है, तो उसको भी कई सारे दुख दर्द झेलने पड़ते हैं। तो बात जब संपूर्ण राष्ट्र की हो, जब संपूर्ण देश की हो, तो क्या कोई बिना कष्ट सहे उनको सुख समृद्धि प्रदान कर सकता है? नो, नहीं कर सकता। ठीक है, तो उनकी यह स्पष्ट मान्यता है कि बिना कष्ट सहे देश के लिए कुछ कर पाना संभव नहीं। उनके शब्दों में नौजवान भारत सभा के थे देव आ, सेवा द्वारा कष्टों को सहन करना, बलिदान करना को हमने सोच समझकर इसका निर्माण किया। मानव किसी भी कार्य को उचित मानकर ही करता है। कार्य करने के पश्चात उसका परिणाम और उसका फल भोगने की बारी आती है। पहले तो कोई भी कार्य किया जाता है उसमें यही सोचता है ना कि इस कार्य का परिणाम अच्छा ही होगा, बहुत अच्छी बात है, इसी सोच के साथ सारे कार्य करना चाहिए। लेकिन जब परिणाम आता है तो किसी पर किसी को पछतावा होने लगता है और किसी पर बहुत खुशी हो जाती है। ये कैसे हुआ? कार्य करने के बाद ही पता चला ना, तो यही बात होती है। ठीक है, उसी प्रकार जैसे लेजिस्लेटिव असेंबली में बम फेंकने का कार्य भगत सिंह ने किया था। कितना मतलब इतना बड़ा साहस कोई कर सकता था कि जो लेजिस्लेटिव जो असेंबली चल रही थी, सभा चल रही थी, और उसमें उन्होंने बम फेंक दिया। <laughs> ये कितने बड़े जिगर की बात है भाई, क्योंकि बिना परिणाम की परवाह किए ही उन्होंने यह कार्य किया। यदि वे सोचते कि मान लो मैं पकड़ा गया या किसी ने मुझे पकड़ लिया या मुझे पीटा गया या मुझे फांसी की सज़ा दी गई, ना जी ना, मैं बम नहीं फेंकूंगा, कुछ नहीं सोचा ना, उन्होंने वही किया जो उन्हें उचित लगा। और उन्होंने इसलिए किया क्योंकि वे अंग्रेज़ों को अपना पूरा पूरी तरह वाला शत्रु मानते थे, जो कि थे, और वे ये चाहते थे कि कैसे भी करके अंग्रेज़ों को तो मैं मारूंगा। ठीक है, यदि उन्होंने दया के लिए गिड़गिड़ाते हुए दंड से बचने का प्रयत्न किया होता तो संभवतः ये कार्य कदापि ना किया होता। समझ में आया? तो वो हंसते हंसते फांसी पर झूल गए। यदि वे सोचते कि नहीं भैया मैं माफ़ी मांग लूँगा, मैं उनके सामने गिड़गिड़ा दूंगा, तो वो ये कार्य कभी नहीं कर पाते। समझ में आया? निश्चित रूप से भगत सिंह ने किसी कार्य से होने वाले आत्मघाती परिणाम की परवाह कभी नहीं की थी। वे कष्ट सहकर देश की सेवा के लिए बड़े से बड़ा बलिदान करने के लिए सदैव तत्पर रहते थे और उनकी इसी तत्परता ने उन्हें हाँ, एक ऐसे सितारे के रूप में देश को दे दिया जो अमर रहेंगे। उनका जीवन एक खुली किताब था जिसमें उनके देश सेवा के लिए किए जाने वाले आत्मोत्सर्ग के कार्यों को पढ़ा जा सकता है। अगला है, भगत सिंह जी की विद्यार्थियों से क्या अपेक्षाएं हैं। अभी हमने जाना कि भगत सिंह यही कहते हैं कि विद्यार्थियों को राजनीति की शिक्षा अवश्य दी जानी चाहिए और विद्यार्थियों का राजनीति में योगदान अवश्य होना चाहिए, विद्यार्थियों को राजनीति से दूर नहीं रखा जाना चाहिए। तो उन्होंने क्या अपेक्षाएं की हैं विद्यार्थियों से? वे क्या चाहते हैं कि विद्यार्थी देश के लिए क्या करें? हुँ? तो भगत सिंह जी कहते हैं कि हिंदुस्तान को ऐसे देश सेवकों की ज़रूरत है जो तन मन धन देश पर अर्पित कर दे और पागलों की तरह सारी उम्र देश की आज़ादी के लिए, देश के विकास में न्यौछावर कर दे। और ये काम कौन भली भांति कर सकता है? देश की युवा शक्ति। और युवा शक्ति कहाँ है? विद्यालयों में। सुना है ना अपने इंसाफ की डगर पर बच्चों दिखाओ चल के, ये देश है तुम्हारा, नेता तुम ही हो कल के। नेता का मतलब लीडर होता है, लीडर। और लीडर अपने आप में एक पहचान है। नेता कहो तो अजीब सा लगता है जैसे बस आ गए झूठ बोलने या बड़ी बड़ी बातें करने, लेकिन लीडर कहो तो एक बहुत गर्व महसूस होता है। तो यहाँ लीडर्स की बात की जा रही है, एक, एक मतलब ऐसे कर्णधार कह सकते हैं हम, ठीक है, कर्णधारों की, देश के कर्णधार, समाज के कर्णधारों की बात की जा रही है जो नए समाज का निर्माण करते हैं, ठीक है। यह कार्य सिर्फ विद्यार्थी ही कर सकते हैं। सभी देशों को आज़ाद कराने वाले यहाँ के विद्यार्थी और नौजवान ही हुआ करते हैं। वे ही क्रांति कर सकते हैं क्योंकि उनमें ही वो जज्बा होता है, उन्हीं में वो जोश होता है। अतः विद्यार्थी पढ़ें, ज़रूर पढ़ें, पढ़ने को कोई मना नहीं कर रहा, साथ ही पॉलिटिक्स का भी ज्ञान हासिल करें और जब ज़रूरत हो तो मैदान में कूद पड़ें और अपना जीवन इसी काम में लगा दें, अपने प्राणों को इसी में उत्सर्ग कर दें। यही अपेक्षाएं हैं विद्यार्थियों से भगत सिंह की। तो ये जो अपेक्षाएं हैं वो सच में बहुत सुंदर हैं कि बस न्यायपूर्वक ऐसे कूद जाओ कि जो अन्याय कर रहे हैं ना उनको भी आउट कर दें, ठीक है।
जब देश के भाग्य का निर्णय हो रहा हो तो व्यक्तियों को भाग्य को पूर्णतः भूल जाना चाहिए। आज जब देश आज़ाद है, भगत सिंह के इस विचार का आप किस तरह मूल्यांकन करेंगे, अपना पक्ष प्रस्तुत करिए। जब देश के भाग्य का निर्णय हो रहा हो तो व्यक्तियों को अपने भाग्य को पूर्ण रूप से भुला देना चाहिए। किसका निर्णय हो रहा हो? जब देश के, ठीक है, मतलब जब सर्वहित की बात की जा रही हो, संपूर्ण देश की बात की जा रही हो, संपूर्ण देश के कल्याण की बात की जा रही हो, तो ये हर एक व्यक्ति को व्यक्तिगत सुख भूल देना चाहिए। उसका जो भी उसकी व्यक्तिगत है उस भाग, भाग्य को बिल्कुल भुला देना चाहिए। आज जब देश आज़ाद है तो भगत सिंह के इस विचार का आप किस तरह मूल्यांकन करेंगे कि क्यों ऐसा कहा था? तो भगत सिंह का यह कथन उनकी मानवतावादी दृष्टि का परिचय देता है कि हम व्यक्तियों से मिलकर परिवार बना, परिवार से मिलकर देश बना और देश ही हम सबकी पहचान है, ठीक है। तो जिसमें व्यक्ति को अपने स्वार्थ से ऊपर उठकर समष्टि के बारे में सोचना चाहिए, सबके बारे में सोचना चाहिए, ठीक है, समाज के बारे में सोचना चाहिए, देश के बारे में सोचना चाहिए। उसके लिए तन मन धन से अपना स्वयं सब कुछ अर्पित कर देना चाहिए। परंतु आज देश की आज़ादी के तिहत्तर या पिछहत्तर वर्ष हो गए हैं, फिर भी इस प्रकार की भावना का लेश मात्र व्यक्ति के मन में नहीं है। व्यक्ति अपनी स्वार्थपरता थोड़े से सुख के लिए अपना सारा मूल्य खो बैठा है, सिर्फ और सिर्फ स्वार्थ परकता में खोया हुआ है, अपने निजी भाग्य को चमकाने में लगा है। और यहाँ पर निजी भाग्य को चमकाने के चक्कर में व्यक्ति व्यक्ति के प्रति ही मानवता की भावना नहीं रही है, व्यक्ति व्यक्ति को ही अलग तरीके से ट्रीट करने लगा है। लोगों में अमीरी गरीबी का इस तरह से जंजाल फंस गया है, जो आर्थिक संपन्न है वो विपन्न लोगों को एकदम कीड़े मकोड़ों की तरह देखते हैं और उनको लगता है कि पैसे से सब कुछ हासिल किया जा रहा है, किया जा सकता है और किया जा भी रहा है, क्योंकि भ्रष्टाचार का बोलबाला है। आज भारतवासी अपने ही देश में भ्रष्टाचार की भट्टी में जल रहे हैं। जिस तरह से भट्टी जलती है ना, पूरी तरह से, मान लो ये भट्टी है, <coughs> सॉरी, ऐसी जल रही है दहकती हुई आग कि उसकी लपटें ऐसी तपन पैदा कर रही हैं। <coughs> गोरे अंग्रेजों के चंगुल से छूटने के बाद आज देश अपने देशी भूरे अंग्रेजों द्वारा विनाश के गर्त में जा रहा है। कि हमारा देश आज़ाद हो गया, अंग्रेजों को खदेड़ कर भगा दिया, हमारे वीर क्रांतिकारियों ने, स्वतंत्रता सेनानियों ने अपनी बलि देकर हमें आज़ाद तो करा दिया, लेकिन आज मानसिक रूप से ऐसी गुलामी कैद किए हुए हैं कि स्वतंत्र होकर भी ऐसा लगता है जैसे परतंत्र हैं, क्योंकि सब के सब उस भीड़ में शामिल हो रहे हैं, पाश्चात्य संस्कृति या वेस्टर्न कल्चर के पीछे दौड़ते जा रहे हैं आंखें बंद करके। अपराधी और घूसखोर जनता को लूट रहे हैं। राजनीति का अपराधीकरण चरम सीमा पर है, चरम सीमा पर है कि राजनीति जो राज को बचाने के लिए नीति की जाए या फिर राज के लिए जो नीति बनाई जाए या देश के लिए, राज क्या है? एक देश है, राजभाषा है ना हमारी हिंदी, तो देश एक हमारा जो कंट्री है या हमारा देश है वो एक राज है। राज्य मतलब स्टेट्स होता है और राज मतलब देश होता है। तो ऐसी नीति जिस पर हमारे राज को भली भांति बिताया जाए या फिर हर एक जो नागरिक हैं उनके सही और मतलब सही कार्य किए जाएं जो सबके हित में हो। लेकिन आजकल की जो राजनीति है वो अपराधीकरण की चरम सीमा पर है। इस शासन व्यवस्था के कारण अपने ही लोग देश के दुश्मन हो गए हैं। आतंकवादी गतिविधियां बढ़ रही हैं। आज के राजनीतिक दल धार्मिक, भाषाई और क्षेत्रीय उन्माद फैलाकर सत्ता पर कब्ज होने के प्रयासरत थोड़े स्वार्थ के लिए कर रहे हैं। मतलब इतना स्वार्थी हो गया है कि सब कुछ भूल चुका है। अगला प्रश्न है, उन्हें चाहिए कि वे उन विधियों का उल्लंघन करें परंतु उन्हें औचित्य का ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि अनावश्यक एवं अनुचित प्रयत्न कभी भी न्यायपूर्ण नहीं माना जा सकता। भगत सिंह के इस कथन का आशय बताएं, इससे उनके चिंतन का कौन सा पक्ष उभरता है, वर्णन कीजिए। बेटा ध्यान से सुनो कि ये उन्होंने कहा कि उन्हें चाहिए कि वे उन विधियों का उल्लंघन करें परंतु उन्हें औचित्य का ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि अनावश्यक एवं अनुचित प्रयत्न कभी भी न्यायपूर्ण नहीं माना जा सकता। अब इन्होंने क्या कहा, तो भगत सिंह क्रांतिकारियों से कहते हैं कि क्रांतिकारी शासक यदि शोषक को हो, कानून व्यवस्था यदि गरीब विरोधी, मानव विरोधी हो, तो उन्हें चाहिए कि वे उनका पुरजोर विरोध करें। मतलब क्रांतिकारी शासक जो हैं यदि शोषक हों, क्रांतिकारी जो शासक हैं मतलब जो क्रांतिकारी हैं और वही शोषक हो, मतलब वही शोषक हो जो शोषण कर रहे हैं, ठीक है, शोषक मतलब जो स्वयं शोषण कर रहा है दूसरों को, ठीक है। कानून व्यवस्था यदि गरीब विरोधी, मानव विरोधी हो, कानून व्यवस्था यदि गरीबों का विरोध करने वाली हो या मानवता का विरोध करने वाली हो, तो उन्हें चाहिए कि वे उसका पुरजोर विरोध करें। इस तरह का कानून यदि होगा तो किसी काम का नहीं है, ठीक है। परंतु इस बात का भी ख्याल रखें कि आम जनता पर इसका कोई असर ना हो, वह संघर्ष आवश्यक हो, अनुचित नहीं। संघर्ष आवश्यकता के लिए हो तो उसे न्यायपूर्ण माना जाता है, परंतु सिर्फ बदले की भावना से हो तो अन्यायपूर्ण। मतलब संघर्ष कोई सा भी हो वो न्यायपूर्ण होना चाहिए, सिर्फ बदले की भावना से नहीं कि हमें तो इनका इनको मारना है, क्यों? क्योंकि इन्होंने ये किया। बदले की भावना अलग बात है, न्यायपूर्ण बात अलग है। तो जहां मातृभूमि की बात हो, जहां हमारे देश की बात हो तो बात अलग है, वहां हम बिल्कुल आ जाते हैं। इस संदर्भ में रूस की ज़ारशाही का हवाला देते हुए वे कहते हैं कि रूस में बंदियों को बंदी गृहों में विपत्तियां सहन करनी ही ज़ारशाही का तख्ता उलटने के पश्चात उनके द्वारा जेलों के प्रबंध में क्रांति लाए जाने का सबसे बड़ा कारण था। लेकिन विरोध करो परंतु तरीका उचित होना चाहिए। साहस और सलीका, कहते हैं ना कि साहस तो बहुत लोगों में होता है, लेकिन उसी बात को सलीके से कहना या हर एक बात के पीछे एक स्ट्रेटेजी तैयार करना, एक प्लान तैयार करना कि वो सही होना चाहिए, उचित होना चाहिए, न्यायपूर्ण होना चाहिए। इस दृष्टि से देखा जाए तो भगत सिंह का चिंतन मानवतावादी है।
जिसमें समस्त मानव जाति का कल्याण निहित है। यदि मानवता पर तनिक भी प्रहार हो तो उन्हें पूरी लगन के साथ वर्तमान व्यवस्था के विरुद्ध आरंभ कर देना चाहिए। अगला प्रश्न है, एक लेख और एक पत्र शीर्षक कहानी का सारांश लिखिए कि इस कहानी में लेखक भगत सिंह जी ने क्या कहा है। तो भगत सिंह विद्यार्थी और राजनीति के माध्यम से बताते हैं कि विद्यार्थी को पढ़ने के साथ ही राजनीति में भी दिलचस्पी लेनी चाहिए। क्यों लेनी चाहिए, समझ गए ना बेटा कि आपको क्यों राजनीति में दिलचस्पी लेनी चाहिए। यदि कोई इसे मना कर रहा है तो समझना चाहिए कि राजनीति के पीछे घोर षड्यंत्र है, क्योंकि विद्यार्थी युवा होते हैं, उन्हीं के हाथ में देश की बागडोर है। भगत सिंह व्यवहारिक राजनीति का उदाहरण देते हुए नौजवानों को यह समझाते हैं कि महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू, सुभाष चंद्र बोस का स्वागत करना और भाषण सुनना यह व्यवहारिक राजनीति नहीं तो और क्या है। हाँ, इसी बहाने वे हिंदुस्तानी राजनीति पर तीक्ष्ण नजर भी डालते हैं, तीखी नजर या पैनी नजर भी डालते हैं। भगत सिंह मानते हैं कि हिंदुस्तान को इस समय ऐसे देश सेवकों की जरूरत है जो तन मन धन से देश के लिए अर्पित हों और पागलों की तरह सारी उम्र देश की आज़ादी या उसके विकास में न्यौछावर कर दें। क्योंकि विद्यार्थी देश दुनिया के हर समस्याओं से परिचित होते हैं, उनके पास अपना विवेक होता है, बुद्धि होती है और जब विवेक और बुद्धि से कोई भी कार्य किया जाता है तो वो सही होता है। वे इन समस्याओं के समाधान में योगदान दे सकते हैं, अतः विद्यार्थी को पॉलिटिक्स में भाग जरूर लेना चाहिए। ठीक है, अगला प्रश्न है, भगत सिंह ने कैसी मृत्यु को सुंदर कहा है? आ गई बात सुमृत्यु की या सुंदर की। वे आत्महत्या को कायरता कहते हैं, इस संबंध में उनके विचारों को स्पष्ट कीजिए। तो भगत सिंह देश सेवा के बदले दी गई फांसी मृत्यु दंड को सुंदर मृत्यु कहा है। भगत सिंह जी ने देश सेवा के बदले जो फांसी भी दी है ना, वो भी सुंदर मृत्यु है। भगत सिंह इस संदर्भ में कहते हैं कि जब देश के भाग्य का निर्णय हो रहा हो तो व्यक्तियों के भाग्य को पूर्णतः भुला देनी चाहिए। बिल्कुल, जब बात हम की हो रही हो तो वहां मैं का कोई स्थान नहीं होना चाहिए। इसी दृढ़ इच्छा के साथ हमारी मुक्ति का प्रस्ताव सम्मिलित रूप में और विश्वव्यापी हो, उसके साथ ही जब यह आंदोलन अपनी चरम सीमा पर पहुंचे तो हमें फांसी दे दी जाए, कोई बात नहीं, हम हंसते हंसते फांसी पर झूल जाएंगे। यह मृत्यु भगत सिंह के लिए सुंदर होगी जिसमें हमारे देश का कल्याण होगा। शोषक यहाँ से चले जाएंगे और हम अपना कार्य अपने आप करेंगे। इसी के साथ व्यापक समाजवाद की कल्पना भी करते हैं जिसमें हमारी मृत्यु बेकार ना जाए। मरना तो है ही, तो क्यों ना देश की रक्षा के लिए जाना जाए। ठीक है, अर्थात संघर्ष में मरना एक आदर्श मृत्यु है। भगत सिंह आत्महत्या को कायरता कहते हैं क्योंकि कोई भी व्यक्ति जो आत्महत्या करेगा वह थोड़ा दुख कष्ट सहने के चलते करेगा। ठीक है कि उसको कुछ दुख दर्द हो गया तो भैया आत्महत्या कर ली, वह अपना समस्त मूल्य एक ही क्षण में खो देगा। इस मतलब तो एक पल में अपने इतने वैल्यूएबल शरीर का नाश कर दिया। संदर्भ में उनका विचार है कि मेरे जैसे विश्वास और विचारों वाला व्यक्ति व्यर्थ में मरना कदापि सहन नहीं कर सकता कि बिना कारण के मर गए, ये बिल्कुल सही नहीं। हम तो अपने जीवन को सहन नहीं कर सकते, हम तो अपने जीवन का अधिक से अधिक मूल्य प्राप्त करना चाहते हैं। हम यूं ही अपने जीवन को नहीं खो सकते। हम अपने जीवन, हमारा जीवन जो है ना बेटा, अमूल्य है, कोई मोल ही नहीं है। यदि कोई कहे कि हम तुम्हें दस लाख या दस करोड़ रुपए देंगे, प्लीज हमें अपना एक हाथ काट के दे दो, क्या हम दे देंगे? नहीं। तो कैसे लोग आत्महत्या कर लेते हैं, ये उन्होंने बताया कि ये बिल्कुल गलत है। हम मानवता को अधिक से अधिक सेवा करना चाहते हैं। संघर्ष में मरना एक आदर्श मृत्यु है। प्रयत्नशील होना और श्रेष्ठ होना उत्कृष्ट आदर्श के लिए जीवन दे देना कदापि आत्महत्या नहीं कहा जा सकती कि जहां पर यदि पर देश रक्षा के लिए जो मृत्यु है वो देश सेवा है, शहीद है। आत्महत्या को कायरता इसलिए कहते हैं कि केवल कुछ दुखों से बचने के लिए अपने जीवन को समाप्त कर देते हैं। इस संदर्भ में एक विचार भी देते हैं कि विपत्तियां व्यक्ति को पूर्ण बनाने वाली होती हैं। जब कोई मुश्किल आए और कहे अरे भाई कुछ मुश्किल आ गई है, अब हम क्या करें, हम मर रहे हैं। <laughs> अरे बस बस कुछ मुश्किलें आई और आपने इतना कीमती शरीर जो परमात्मा ने तुम्हें इंसान बनाया था, इंसान बनाना ही सबसे बड़ा उसका उपकार है। तो thanks कहना है हमें उससे कि तूने हमें इंसान रूप में भेजा प्रभु। सब कुछ है हमारे पास, हम अमूल्य हैं, कोई कीमत नहीं। और ऐसे में यदि ये वाली स्थिति आ जाएगी तो उसको तो बिल्कुल उन्होंने उसकी घोर निंदा की है। अगला है भगत सिंह की विद्यार्थियों से क्या अपेक्षाएं हैं। तो भगत सिंह की विद्यार्थियों से निम्नलिखित अपेक्षा है कि पहला दिया है उन्होंने, देश को आजाद करवाने से तन मन धन से सहयोग करें, विद्यार्थी हमेशा देश के लिए तत्पर रहें। दूसरा दिया है विद्यार्थी अलग-अलग रहते हुए भी अपने देश के अस्तित्व की रक्षा करें, कि कहीं भी रहें वो देश की रक्षा करें। वे पढ़ने के साथ-साथ पॉलिटिक्स का भी ज्ञान रखें और जब जरूरत हो तो मैदान में कूद पड़ें। वे एक भारी क्रांति के लिए तत्पर हैं हमेशा। जब भी क्रांति की बात हो, जब भी हम या हम सब की बात हो, समाज की बात हो, राष्ट्र की बात हो, तब तनिक भी ना सोचे और तुरंत मैदान में कूद पड़े। यही विद्यार्थियों से उनकी अपेक्षाएं हैं। अगला प्रश्न है, भगत सिंह ने अपनी फांसी के लिए किस समय की इच्छा व्यक्त की है? वे ऐसा समय क्यों चुनते हैं? क्या आपको पता है? जब भगत सिंह को फांसी दी गई थी तो उन्होंने एक मतलब अंतिम इच्छा पूछी जाती है कि बोलो क्या है, तो उन्होंने कहा था कि भगत सिंह ने इच्छा व्यक्त की है कि जब देश की आजादी की लड़ाई अपने चरम पर हो तब उन्हें फांसी की सजा दी जाए, क्योंकि लड़ाई के चरम पर आंदोलनकारी दल भावनात्मक रूप से बेहद संवेदनशील होते हैं। एक छोटी सी चिंगारी भी उनमें क्रांति का जज्बा भर देने के लिए पर्याप्त होती है। यदि ऐसे समय में भगत सिंह को फांसी की सजा दी जाए तो आंदोलनकारी दल भी भावनात्मक एकता को उभारने में मदद पहुंचेगी। उनका मानना था कि ऐसे समय में दी जाने वाली फांसी की सजा ब्रिटिश हुकूमत के प्रति विरोध और वैमनस्य की ज्वाला को और भड़काएगी तथा इसका दूरगामी परिणाम आजादी के आंदोलन के पक्ष में होगा।
उन्होंने ये कहा था कि बिल्कुल बेशक हमें फांसी दीजिए, मुझे फांसी दीजिए, लेकिन उस समय दीजिएगा जब अधिक से अधिक संख्या में भारतीय अंग्रेजों का विरोध करें। और जो भावना रहेगी कि जब विरोध कर रहे हैं उसी में उन्हीं के लीडर को जब कोई दुख पहुंचाएगा तो उनकी जो चिंगारी है वो और भड़क जाएगी और इस तरह से उनकी जो इच्छा थी वो पूरी हो जाएगी। और सच में ऐसे अनंत मतलब अनेकों स्वतंत्रता सेनानी गए, क्रांतिकारी गए, जिन्होंने हंसते हंसते फांसी के फंदे को अपना लिया, अपने आप को समर्पित कर दिया। धन्य है सच में। और इसी तरह से भगत सिंह ने ये कहा। आशा करती हूँ प्यारे बच्चों कि आप सभी ने बहुत ध्यान से भगत सिंह जी के लेख और पत्र के बारे में सुना है और साथ ही साथ उनके जो विचार थे या उनकी जो अपेक्षाएं थी हमसे, आपसे, उन अपेक्षाओं को हम पूरी तरह से उनकी अपेक्षाओं पर खरा उतरने की कोशिश करेंगे। मुझे आप पर पूरा भरोसा है कि आप ध्यानपूर्वक सुन रहे हो और साथ ही साथ अपने जीवन में भी इन सभी बातों को अपनाओगे, यस, इंप्लीमेंट करोगे। इंप्लीमेंटेशन के साथ साथ आपको परीक्षाओं के लिए तैयार रहना है और बहुत ध्यानपूर्वक अच्छे से सोच विचार कर उत्तर लिखना है और परीक्षाओं में धूम मचा देनी है। चलिए तो मिलते हैं Next Video में। स्वस्थ रहना, खुश रहना। Bye bye, thank you so much.